हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं इंडिया की नंबर वन कंपनी के बारे में। आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं जिसका नाम है RELIANCE INDUSTRIES. तो यहाँ पर इसकी क्या न्यूज़ है वो आप लोगों को बताऊंगा और आप लोगों को इसके डिविडेंड से रिलेटेड बहुत बड़ी अनाउंसमेंट आई है और उसके साथ साथ यहाँ पर से इसके रिजल्ट के रिगार्डिंग भी एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट आई है, वो आप लोगों को बताऊँगा। और RELIANCE INDUSTRIES में आप लोगों को ऐसा नहीं है कि आप लोगों के पास है ये शेयर इस कंपनी का है तो भी आप लोगों को इस कंपनी के ऊपर नज़र रखनी है और नहीं है ना तो भी आप लोगों को इस कंपनी के ऊपर नज़र रखनी है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि निफ्टी फिफ्टी की बात करें या निफ्टी फिफ्टी की बात करें या सेंसेक्स की बात करें तो यहाँ पर दोनों की दोनों में यहाँ पर RELIANCE INDUSTRIES का जो प्राइस स्टेक है, मतलब स्टेक्स है, परसेंटेज है, बहुत ज़्यादा है। मतलब RELIANCE में छोटी या बड़ी गिरावट, मतलब गिरावट या उछाल देखने को मिलेगा तो डायरेक्टली यहाँ पर से सेंसेक्स और निफ्टी में भी उछाल देखने को मिल जाएगा या गिरावट देखने को मिल जाएगी, ठीक है। इसीलिए आप लोगों को RELIANCE को ऑलवेज ट्रैक करना चाहिए, RELIANCE जैसी बड़ी कंपनियों को भी अच्छी तरीके से ट्रैक करना चाहिए। तो यहाँ पर आप लोगों को ये सारी की सारी चीज़ों को ध्यान में रखना है। अभी हम बात कर लेते हैं डायरेक्टली RELIANCE INDUSTRIES की जो न्यूज़ है उसको हम कवर कर लेते हैं कि क्या न्यूज़, क्या अनाउंसमेंट बहुत बड़ी आई है, तो वो आप लोगों को बता बता देता हूँ। तो यहाँ पर से पहले न्यूज़ के ऊपर चलते हैं। तो यहाँ पर मैं आ चुका हूँ एनएसई की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर और यहाँ पर आप लोगों को RELIANCE INDUSTRIES प्राइवेट लिमिटेड करके, मतलब लिमिटेड करके ये कंपनी है। और यहाँ पर आप लोगों को, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आज के मतलब तेईस अप्रैल को इसमें कितने परसेंट की डिलीवरी देखने को मिली थी, forty seven point four three percent की डिलीवरीज देखने को मिली थी, जो बहुत ज़्यादा है। और फिफ्टी टू वीक हाई की बात करें तो यहाँ पर से दो हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये के आसपास का इसका हाई है और लो बारह सौ, मतलब तेरह सौ के आसपास का इसका लो है, ठीक है। तो यहाँ यहाँ पर आप लोगों को ये चीज़ें ध्यान में रखनी है। अभी यहाँ पर अनाउंसमेंट की बात कर लेते हैं कि कौन सी बड़ी अनाउंसमेंट है जिसकी मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। तो यहाँ पर आप लोगों को कंपनी इन्फॉर्मेशन में हम जाते हैं तो यहाँ पर अपडेट्स और वो सारी की सारी चीज़ें ना जो भी कंपनी के रिगार्डिंग होती है वो सारी की सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर हम नीचे की तरफ चलते हैं ना तो आप लोगों को यहाँ पर देखो, यहाँ पर आज के दिन आज के दिन एक बहुत बड़ी खबर, बोर्ड मीटिंग में बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है कि यहाँ पर financial financial result and dividend देखने को मिलने वाला है हमें कब, तीस अप्रैल 2021 को, तीस अप्रैल 2021 को फाइनेंशियल रिजल्ट और यहाँ पर से डिविडेंड का अनाउंसमेंट होने वाला है। इसका कुछ भी पता नहीं, नहीं है कि ये यहाँ पर कितने रुपए का डिविडेंड होगा और वो सही चीज़ें कुछ कुछ भी पता नहीं है, पर इसका जब रिजल्ट आएगा इसका इम्पैक्ट इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा अच्छा मतलब बहुत ज़्यादा पड़ेगा पूरे शेयर मार्केट के अंदर, ठीक है। तो आप लोगों को ये चीज़ ध्यान में रखनी है। और रिजल्ट्स की बात करते तो भाई ये रिजल्ट्स तो हर क्वार्टर, हर मतलब हर साल आते हैं, तो इसमें लॉन्ग टर्म के लिए जो इन्वेस्टर्स है ना उन लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। जो शॉर्ट टर्म के इन्वेस्टर्स है उन लोगों को बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा इस स्टॉक के रिजल्ट के ऊपर से, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। और पिछले मतलब पिछली बार जो इसने रिज़ल्ट दिया था तब दिया था छः रुपये और पचास पैसे का इसने मतलब डिविडेंड दिया था। और उससे पहले जो 2018 में इसने डिविडेंड दिया था, 2019 में डिविडेंड दिया था, वो था यहाँ पर आप लोग देख सकते हो छः रुपये और पचास पैसे। दो हज़ार अठारह में भी सेम टू सेम छः रुपये का डिविडेंड दिया था। 2017 में इसने बोनस दिया था वन वन जेम वन का, मतलब एक स्टॉक है तो एक फ्री में मिल जाएगा वैसा करके। तो यहाँ पर आप लोगों को ये सारी की सारी चीज़ें मैंने बता दी। अभी अभी आप लोगों को एक और चीज़ आप लोगों को बतानी है, इसके चार्ट के ऊपर मैं लेकर चलता हूँ, आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। यहाँ पर RELIANCE INDUSTRIES के चार्ट के ऊपर हम आ चुके हैं और आज के मतलब RELIANCE इंडस्ट्री में थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिली है। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स ये कुछ गिरावट नहीं होती है। और फाइव डेज़ की बात करें, फाइव डेज़ में यहाँ पर आप लोगों को वन पॉइंट फोर फाइव से परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। और उसके साथ साथ वन मंथ की बात करें फोर पॉइंट फोर टू परसेंट की गिरावट। और यहाँ पर से सिक्स मंथ की बात करें तो सिक्स मंथ में सिक्स परसेंट की गिरावट। और यहाँ पर आप लोगों को वन ईयर का मतलब वन ईयर की बात करें तो आप लोगों को उछाल देखने को मिलेगा चौंतीस परसेंट का, चौंतीस परसेंट का इसने रिटर्न दिया है वन ईयर के अंदर। और कोरोना की बॉटम की बात, कोरोना की बॉटम से टॉप टी को टॉप की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाता है सौ परसेंट, एक सौ तीस परसेंट का रिटर्न देखने को मिल जाता है टॉप टू बॉटम की बात करें तो आ, कोरोना के टाइम में, ठीक है। और अभी कोरोना के जिन लोगों ने बॉटम पर लिया उन लोगों को एटी परसेंट के आस, एटी एट, एटी परसेंट के आसपास का इसके, इसका रिटर्न देखने को मिलेगा, ठीक है। अभी हम बात कर लेते हैं पाँच साल का रिटर्न। तो यहाँ पर कंपनी ने बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से पाँच साल में रिटर्न दिया है, दो सौ नब्बे परसेंट का रिटर्न दिया है पिछले पाँच साल में। और मैक्सिमम चार्ट रिटर्न तो आप लोगों को पता ही है, कंपनी बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से काम कर रही है। और मैक्सिमम चार्ट रिटर्न आप लोगों को देखने को मिल जाता है, परसेंटेज वाइज बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है, बहुत ज़्यादा कम है। आप लोगों को पहले से सिंपल सी चीज़ बता देता हूँ। तो RELIANCE INDUSTRIES में आप लोगों को इन्वेस्ट करना है तो थोड़ा सोच समझ के इन्वेस्ट करना, क्योंकि RELIANCE जैसे शेयर्स होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा धीरे धीरे भागते हैं, भागते हैं तब भाई आप लोगों के हाथ में भी नहीं आएंगे और नहीं भागते तब नहीं ही भागेंगे, ठीक है। ये चीज़ याद रखना। अभी RELIANCE INDUSTRIES में बहुत सारी चीज़ें प्रॉब्लम हो रही है। आ, कौन कौन सी प्रॉब्लम, एक तो अभी दो पहले तो एक जो मतलब फार्मर्स प्रोटेस्ट हो रहा था वहाँ पर दिक्कतें हो रही थी। अभी तो फार्मर प्रोटेस्ट बंद हो चुके हैं क्योंकि कोविड आ चुका है। तो यहाँ पर सबसे पहले दिक्कत क्या है, एक तो फ्यूचर डील वाली, फ्यूचर रिटेल वाली जो डील है वो नहीं हो पा रही है, और उसके साथ साथ मतलब अमेज़न इसमें टांग टांग डाल रहा है, और उसके साथ साथ जो अरबियन देश है आ, तो यहाँ पर उसके साथ भी एक बहुत बड़ी डील होने वाली है कुछ स्टेक से रिलेटेड, तो उसके बारे में भी यहाँ पर से बताया जा रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को सारी की सारी चीज़ें ध्यान में रखनी है। अभी इसके छः मंथ में आप लोगों को एक दो चीज़ें बता देता हूँ कि छः मंथ में इसका 1900 लेवल पर बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से सपोर्ट लेवल है, और दूसरा सपोर्ट बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा अच्छा है सपोर्ट उन्नीस अठारह सौ पचास पर, ठीक है। बहुत ज़्यादा अच्छा सपोर्ट है अठारह सौ पचास अठारह सौ पचास के आजू बाजू में, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग हर बार देखोगे तो 19 से लेवल 1900 लेवल को ये छूगा नहीं, मतलब देखो यहाँ पर से आप लोगों को मैं दिखाता हूँ, ये 1800 लेवल के ऊपर वाला सपोर्ट आप लोग देखो, यहाँ पर से 1800 लेवल पर आता है 1850 के लेवल पर, तो ये फिर से बाउंस बैक लगा देता है। जो 1900 के लेवल को तोड़ देता है तो 1850 पर बाउंस बैक लगाता है। और जो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर, यहाँ पर आप लोगों को मैं दिखाता हूँ 1950, मतलब 1900 लेवल पर आप लोगों को देखने को मिल जाता है बहुत सारे सपोर्ट्स, ठीक है, बहुत सारे सपोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं। तो ये सारे के सारे सपोर्ट्स है ना 1900 लेवल वाले ही है, तो ये सारे की सारे चीज़ों को आप लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है। अभी भी उन्नीस उन्नीस सौ लेवल पर ही है ये शेयर, तो इसके ऊपर आप लोग ध्यान रख सकते हो। और ऐसा नहीं कि सिक्स मंथ में, पिछले दस मंथ से, दस या आठ आठ सात आठ मंथ से ये स्टॉक ने कुछ भी रैली नहीं दिखाई, कुछ भी रिटर्न नहीं दिया है, ठीक है। आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ, देखो आप लोगों को थोड़ा भरोसा हो इसलिए बस दस परसेंट की गिरावट, ग्यारह परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। तो आप लोगों को ये चीज़ें ध्यान में रखनी है, बाकी तो आपकी मर्ज़ी है। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा, ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ। आप लोगों को ये स्टॉक को ट्रैक करना होगा, जो आप लोगों को प्रिडिक्शन अच्छा लगाना है STOCK MARKET में, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, good bye good bye, फिर मिलते नेक्स्ट वीडियो में, गुड बाय।